नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि मेरे पास है iPhone 11 और आपके पास कोई भी iPhone हो फार्क नहीं पड़ता तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने iPhone 11 में alarm setting कैसे कर सकते हैं और alarm की full यहाँ पर customization भी आपको बताने वाला हूँ तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा आपको चले जाना होगा यहाँ पर control center पर तो control center पर आपको पता होगा कि कैसे जाना है इधर से जवाब करते हो आपको यहाँ पर यहाँ पर आप देखोगे नीचे के साइड में यहाँ पर alarm का option दिखता है या फिर आप चाहो तो control center customization वाले वीडियो देख करके alarm को directly set कर सकते हो अपने control center में और direct alarm का यहाँ पर icon दिख जाएगा तो आप इस तरह से यहाँ पर जाओगे जब तो आपको यहाँ पर alarm दिखेगा alarm पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्लस का icon दिखेगा प्लस का icon पर जाओगे और यहाँ से आपको time select कर लेना है जैसे कि मैं 7 बजे का या फिर 9 बजे का alarm चाहता हूँ और इसके पर चाहता हूँ तो एम रख देता हूँ अब यहाँ पर इपीट का उप्सन आ रहा है एक बिंग का मतलब होता है कि कि इन आपको alarm चाहिए जिस दिन चाहिए उस उस दिन के लिए आप यहां पर शिक्मा कीजिए तो मुझे शरीफ यहां पर संडे संडे को चाहिए होता है आमान के चलो, यह तीन दिन चाहिए होता है, तो तीन दिन को select कर देता हूँ, label, label मतलब यह alarm किस purpose के regard चाहिए, तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, लिखने के बाद डन कर सकते हैं, इसके बाद sound, यानि कि जो यह alarm set कर रहे हो, इसकी sound कैसी होनी चाहिए, और vibration कैसी होनी चाहिए, तो पहले vibration को हम यहाँ से select कर लेंगे, जैसे हाटवीट वाला मुझे का भी पसंद है, और vibration नहीं चाहिए, तो none पर भी कर सकते हो, इसके बाद बैक कर देना है, और इसके बाद अगर आपको song कोई pick करना है, तो आप यहाँ पर pick a song पर जा करके library side कर सकते हो, और अगर आपको ringtone चाहिए, तो यहाँ से आप कोई भी ringtone को select कर सकते हो, तो मैं यहाँ से कोई भी एक ringtone को select कर लेता हूँ, यह वाला पसंद आ रहा है, तो यह मैं select कर लेता हूँ, और इसके save कर दूँगा, तो इस तरह से आपका alarm save हो जाएगा, ठीक है, अगर alarm को आपको off करना है, जैसे कि पहले से alarm लगा हुआ है, तो इसके लिए भी आपको क्या करना है, control center में जाना है, यहाँ पर चले जाना है, इसके बाद alarm को off कर देना है, अब मान के चले alarm को पूरा delete करना है आपको, तो यहाँ पर आप जाओगे, और यहाँ पर delete पर क्लिक कर दोगे, तो alarm आपका delete हो जाएगा, इसे तरह से प्लस पर जाके, आप कोई भी एक alarm set कर सकते हो, प्लस पर जाके वापस से कोई alarm set कर सकते हो, इस तरह से आप alarm set कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, off कर सकते हो, त I hope guys की वीडियो आपको पसंद आया वीडियो पसंद आया तो लाइक शेर सब्सक्राइब जोड़ूर कीजेगा तो चले मिलते हैं एक नेक्स प्रियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार